नवस्कार दोस्तो जो अपने कदवों की कावलियत पर बिस्वास रखते हैं वो ही अक्सर मंजल पर पहुंचते हैं नवस्कार दोस्तो रादे रादे स्वागत है आप सभी का अपने यूटूब चैनल गीता के नदासी पन में आज हम बात करने जा रहे हैं कन्या रासी वालों की कन्या रासी वालों को 30 अपरेल दिन सनवार कैसा रहने वाला है उन्हें आने वाले समय में किन-किन चीजों से साब्दा देना होगा और कन्या रासी वालों को आने वाले समय में वे कौन-कौन सी कुसकवरी मिलने वाली हैं तो दोस्तो आज में आपको बताएंगे कन्या रासी वालों को पार्ग वार जीवन कैसा रहेगा उनका बीजिश्प्या पर कैसा चलेगा उनका प्रेम समथ कैसा रहेगा और साती साथ उनका स्वास्त कैसा रहेगा तो दोस्तो आज इंशीड़ों में आएका शंपूर रास्पुल बताएंगा अगर दोस्तो आपकी भी कन्या रासी है तो इस वीडियो को पूरा देखें दोस्तो आज सनी देव का दिन है अगर आप चैनल पर पहली बार आएंग तो इसे सस्काज रूका है और साथ इसार बेल आइकन ओल पर दवाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेस्टा मिल सके दोस्तो अब बात करते हैं आज के पंचांगी 30 अपरेल 2022 दिन सनवार आज की दिती अमावस्या आज का नचत्र असुनी नचत्र पचे चाजाज आज किष्ण पच आज सुर उद्य होगा सुबह 5 वज के 41 मिनट पर और सुर अस्त होगा साम 6 वज के 55 मिनट पर दोस्तो आज का सुब समय है सुबह 11 वज के 52 मिनट से दोबह 12 वज के 45 मिनट पर अगर दोस्तो आज आपको सुब कर करना चाते हैं तो आप इसी समय करें आपके लिए सुब रहेगा साती आपको वताएं आज का असुब समय है सुबह 5 वज के 41 मिनट से सुबह 7 वज के 37 मिनट पर दोस्तो आज आपका लकी लंबर नाइन और सुबर रंगे गुलावी और लाल दोस्तो अब बात करते हैं आज की रासिपल की बारे में आपका दम कैसा रहेगा आगी जानते हैं तो दोस्तो आज आपके पास अपनी सेयद के और लुक्सिस और जुड़ी चीज़ों को सुधानने के लिए परियाप्त समय होगा बिन बुला या कोई मेमान आज घर में आ सकता है लेकिन इस मेमान की किसमत की बज़े से आज आपको आर्टिकला हो सकता है गर के किसी सदस्य के बिवार की वज़े से आप परिशना रह सकते हैं आपको उनसे बात करनी की जरूरत है रोमेंच अगतेन है क्योंकि आपके प्रिये का फोन आएगा नई योजनाए आकरसर होंगी और अच्छी आमदनी के जरिया सावित होंगी ऐसे लोगों से जुड़ने से बचे हैं जो आपकी प्रितिष्टा को आगात पहुँचा सकते हैं आपका जीवन साथी बिना जाने कुछ ऐसा खास काम कर सकता है जिसे आप कभी बुला नहीं पाएंगे साथी आपको बताएं आज के दिन आप बिना जंजट बिस्टाम करेंगे अपने मासपेसियों को आराम देने के लिए तेल से मालिस करें जो लोग अपने करीवियों या रिष्टिदार के साथ मिलकर बिजनेस कर रहे हैं उन्हें आज बहुत सोच समझ कर कदम रखेनी के जरूरत है नहीं तो आर्थिक नुक्सान हो सकता है कुछ लोग आपके जुझलाज की बज़य बन सकते हैं उन्हें नजर अंदाज करें यात्रा के चलते रुमानी संबंद को बढ़ावा मिलेगा बिवसाइक साही तर सहयोग करेंगे और आप साथ मिलकर टलते आ रहे कामों को पूरा कर सकते हैं आज जीवन के कई एम मुद्वों पर आप घरवालों के साथ बैट कर बात कर सकते हैं आपकी बात हैं घरवालों को परिशान कर सकती हैं लेकिन इन बातों को हल अवस्य निकलेगा आज का दिन उम्दा में घेरे जाने का है क्योंकि आप अपने जीवन साथे के साथ प्रेम के चरम का अनवब करेंगे साथ जार दोस्तों आपको बताएं आज आप साथ कुछ परेशानी और फसे रह सकते हैं ऐसे समय में आपको जो मदद मिलेगे उससे आपको बहुत रहत मिल सकती है कारशेत्र में आपको अपनी सीमा को जानना चाहिए अगर काम आपकी सोच के अनुसा ना भी चले तो भी आपको परेशान नहीं होना चाहिए ये सारी परेशानियों और इस्ताई हैं जो कि समय के साथ अपने आपी खत्म हो जाएंगे आपकी मैनत और लगन आपके केरियर को बहुत उचाईयों पर ले जाएगी और आपको बहुत लाब होगा आज का दिन संपत्ति अत्वा सेयर बजार में निविस करने के लिए सोब है साथे साथ दोस्तों आज आप खुद को एनरजेटिक महसूस करेंगे इस उर्जा के साथ जिस काम को करेंगे वो समय पर पुरा हो जाएगा इस रासी के जाक्सर अपने अनववव का इस्तिमाल सही दिसा में करें तो उन्हें सफलता जरूर मिलेगे आयत तरक्की के कुछ ऐसे मामले सामने आएंगे जिसमें जीवन साथी की सला आपके लिए काफी खायदिमन सावित रहेगे इस रासी के जो लोग वर्किंग है उन्हें कोई नई जॉब का ओफर मिल सकता है लम्मेट के लिए आयत दिम काफी बढ़िया रहेगा और दोस्तों आज आपको तरक्की के कुछ नई सादन मिलेंगे जीवन इस तरको और वेतर बनाने के लिए आपको इस संकल्प ले सकते हैं घर के सदस्यों के इच्छां को समझने की आपको कोसिस करने चाहिए आज अपने साती के साथ प्यार से काम लें अपने प्रिया को कुछ रखने की आपको पूरी गोसित करनी चाहिए आज के दिन आपको कुछ मेत्वर आर्थिक नेड़े लेने की जरूरत है यह आपके बविस्ट को पित्ति बद्नित करने वाला है बिजनिस में रुका हुआ पैसा मिल सकता है आज आपके पास अधिक कार का बोज हो सकता है लेकिन गवराने की जरूरत नहीं है नौकरी कर रहे जातकों को किसी महला मित्र के सहयोग से पदो उन्नेती प्राप्त हो सकती है साथी साथ दोस्तों किसी तरह के चल अचल संपत्ति में पैसा लेगेगा और इससे आपको लाप भी होगा पुराना कर्ज चुका देंगे लाइब पैटन आपके नाम से कोई संपत्ति या गर का कोई बड़ा सामानुई खरी सकता है ससराल में अपोजिस जेंडर वालों से आपको साबदर रहना चाहिए एक्ष्टा मेरेटर अफेर के यूग बन सकते हैं ऐसी इस्तति बने तो आपको खुद पर कंट्रोर करना चाहिए हड़ियों का कोई पुराना रोग है तो वह ठेक हो जाएगा क्या उसमें आज आपको कावी आरम देखने को मिलेगा आज कार इस्तल पर से कर्मियों को सेयोग मिलेगा पढ़ाई या किसी सेमिनार के बज़े से आपको घर से बाहर भी जाना पढ़ सकता है साथी साथ दोस्तों आपको वताएं कुछ चर इस्ताई प्यार के छड़ों के कारण आपका बैयोग जिमन सांदार रहेगा नए रिष्टे सुकद होंगे आप परवार वालों के साथ बाहर गुमने की योजना भी बना सकते हैं आप अपनी बाढ़े द्वारा हर किसी को मो लेंगे आज अपनी उतकरस्ट और विश्टो सनिय निर्यात्मक निपुरता के बल पर बित्र संबंदी फैसलि लेने के लिए आज कर दिन उत्तम दिन है आपको पैसे या बिवसा संबंदी एक रोमेंचर अफसर की पेस की जा सकती है आपकी कड़ी मेहनत का आपको इच्चित और लाबदायक पड़ाम मिलेगा स्वास्त उत्तम रहेगा आज एक नई स्वास्त वेवस्ता का प्रारम करने के लिए उप्रयोक्त देने आप बहुत सक्रिय और उर्जवान महसूस करेंगे दिल की सुनें आपका हिर्दे आपका सईध दिसामे मार को दस्तन करेगा मन की इस्तती बिर्वित रहने के कारण आपका संभासन प्रवावित होगा और धैर रखें और अपने आपके साथ ज़्यादा ज़्यादी ना करें दोस्तो अब बात करते हैं आपकी लवलायक की आपका प्रेम जीमन कैसा रहेगा आगी जानते हैं तो दोस्तो बैवेक जीमन में सामांजत रहेगा मनुरंज सम्बंदिक क्यारों में समय ब्रतित होगा साथी परवार में हस प्रास कुसी का महुर रहेगा पारिक बातवड़ में आज सुकत बना रहेगा प्रेम समंदों भी प्रवड़ता आएगी वा रोमेंटिक महर रहेगा निकट सम्बंदियों के यहां आप किसी कार की बज़य से चाह सकते हैं कापी समय बाद गर से निकलना वा लोगों से मिलना जुलना कुशी और इस्पूर्ति प्रदान करेगा पारिक बारिक बाद वड़े में कुशी का महर रहेगा लेकिन आपके आपसे नीची मावले में तोड़ा बहुत मनमटाव रह सकता है लेकिन आप व्यर्द की चिंता ना करें इससे आपकी सेयत पर फर्क पड़ सकता है साथी साथ आपको बता दें कि गर के सदी सदसे एक दूसरे के साथ समय ब्यतित करेंगे बहारी संबंदों से आपको साब्दान वाहोसे रहना चाहिए इससे मान संबंद हानी होने के संभावना है परवार के व्यक्ति आपसे को नाड़ाज की व्यक्त करेंगे क्योंकि काम के चलते आप बेस्त रहने से आप अपने परवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए आप उनके लिए समय जरूर निकालें दोस्तो अब बात करते हैं आपके हेल्थ की आपका स्वास्त कैसा रहेगा आगे जानते हैं तो दोस्तो, आज स्वास्त को लेकर आपके लिए इस्टियां सामान रहेंगे, आज किसी तरह की कोई स्वास्त सम्मंदित समस्या, कोई उत्पन होने को नहीं है, दोस्तो, आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा, जिसके चलते आप अपने आपको तनमुक्त वा तरोताय और तंदुस्त मेहसूस करेंगे दोस्तो साथी साथ आप अपने स्वास्तों को और भी एधिक अच्छा रखने के लिए आप अपने खान पान के त्याद रखें और रोजाने योगे बायाम करते रहें, नवस्का दोस्तो रादे रादे, दोस्तो अगर आपने वारे चैनल को अभी तक सस्क्राइम नहीं किया आए तो कर लें और साथी साथ वेल आइकन ओल पर दमाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें